मजा टेकनिकल चैनल में आपोयोको स्वागत है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि YouTube चैनल अगर अंडर रिवीव में जाता है तो कितने दिनों के बाद प्रोसेस सफल हो जाता है या फिर कितने दिनों के बाद रिवीव से आपका चैनल वापस होके आपका चैनल पर मोनिटाइजेशन ओन हो जाता है तो सबसे पहले आप ये समझ लेजे कि जैसा कि जैसे ही आप मोनिटाइजेशन पर जाके जैसा कि आपको मालूम है कि Step 3 जो है आपको परक्रिया वहाँ पर पार्क करना होता है जहाँ पर मोनिटाइजेशन के लिए Step 1 और Step 2 जैसे ही आप वहाँ पर डन करते है step 3 जो है automatic आपका channel under review के लिए चला जाता है और वहाँ पे इस समय की अगर बात करें तो 7 days के अंदर जो है यानि कि एक सब्ता के अंदर कोई भी YouTube channel under review से recover हो जाता है और उसके बाद channel का monetization on हो जाता है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि time का काफी जादा वहाँ पे time लग जाता है ऐसा भी channel है जो 24 गंटा के अंदर ही recover हो गया है यानि कि review से बाहर आ गया है और कोई channel ऐसा भी है जो 3-3 महिना 4-4 महिना under review के अंतरगत रहा है तो यहाँ पे सबसे पले आपको यह समझना परेगा कि YouTube पे under review में जितने सारे creators channel अपना डाले हुए है यहाँ पे YouTube पे कोई fix तो है नहीं कि per day इतना channel बनाया जाता है या फिर एक मन्थ में कोई counting वहाँ पे data नहीं है कि कितने YouTuber का वहाँ पे 1K subscriber और 4000 watch time पूरा हो जाता है यहाँ पे जिनका subscriber या फिर watch time पूरा होता है वो जो है अपने channel को under review के लिए डालते है यानि कि monetization का apply करते है तो यहाँ पे सबसे पले आपको ये बात समझना परेगा कि अगर कहीं भी हमें station पे जाते हैं टिकट कटाने के लिए तो वहाँ पे सबसे पले हमको ये देखना हुआ कि जो line लगी हुए जो row वहाँ पे है उसमें कितना public line में खरा हुआ है जाहिर सी बात है आपका number जीस अस्थाम पे होगा जीस जगा पे होगा वहाँ से चलके आपको counter तक पहुँचना पड़ता है ठीक उसी तरीके से YouTube का भी यही परिकिरिया है आपके पहले जितने लोग जो है अपने channel को under review के लिए डाले हुए है जब तक वो सब channel चेक नहीं होता है तब तक आपके channel का बारी नहीं आता है तो यहाँ पे अभी एक सब्ता के अंदर under review से recover हो जाता है और monetization on हो जाता है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि काफी ज्यादा time लग जाता है अगर इस परिष्थिती की बात करें अगर आप क्रोना वायरस की परिष्थिती में अगर आप apply करते हैं तो वहाँ पे असपष्ट लिखा हुआ है कि due to global disease यानि कि क्रोना वायरस के कारण जो है delay वहाँ पे हो स सब आपको वहाँ पे टेंशन नेने की जरूरत नहीं है आप वहाँ पे अगर महीना दिन भी लगे तो वहाँ पे आपका चैनल जो है under review के लिए है और अगर कोई problem होता भी है किसी कारण वह से आपके चैनल को अगर रोका जाता है monetization on नहीं किया जाता है तो रीजन क्या है वह आपको जरूर बताया जाता है और अगर आपका हर्चीज वहाँ पे परफेक्ट होगा यानि कि आप वहाँ पे किसी तरीके से दूसरे का content यूज नहीं किये है या फिर वैसा जो यूटूब के community guidelines को follow नहीं करता है उस तरह का अगर आप वीडियो नहीं बनाए है तो अगर एक आकरा दे तो उसमें आप पकर के चल सकते हैं कि एक साथा के अंदर चैनल जो है अंडर review से वापस आ जाता है लेकिन कभी कभी वही जो हम बता है कि अगर आपसे पहले ज्यादा लगा हुआ होगा वहाँ पे review के लिए तो फिर आपका बारी आएगा तब उस समय आ जाता है और एक चीज आप यहाँ पे खास करके ध्यान रखिए कि जब भी आप अपने यूटूब चैनल को अंडर review के लिए डालते हैं तो वहाँ पे खास करके आप अपने device पर या फिर आपके जान पाशान के जो भी है जो आपके वीडियो को सिर्फ ओपन करके वहाँ प किसी के स्क्रीन पे यूटूब आपके वीडियो को दिखा रहा है तो वहाँ से आपके वीडियो को देख रहा है चुकि अगर आप यूटूब क्रियेटर से तो आप समझते होंगे कि यूटूब पे ट्रैफिक पेज होता है ट्रैफिक पेज से पता चल जाता है कि आपका वीडियो का आप लिंक कि सिर करें तो यह सब सारा चीज़े वहां पर डाटा एबलेवल होता है , आप खास करके ध्यान रखिये कि जब तक आपका चैनल रीवीव में है तब तक आप अपने वीडियो को ओपेन करके ना देखेए, और लगभग साथ तीनों में आपका चैनल जो है अंडर रिविवू से निकल जाता है और इस तरीके से आपका मुनिटाइजटास्टन हो जाता है अग्प हुआ हुआ है